नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का टेलेंड कुरुजी चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आपके जो चैनल डिलीट हो गए हैं उन्हें आप वापस कैसे ला सकते हैं जिहां दोस्तों बिल्कुल सही सुना है आप अपने डिलीट हुए चैनल को वापस अपनी टीवी पर ला सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको अपने टीवी का जो रिमांट है उसके मेनू को बटन को दबाना है उसके बाद आपको एडिट प्रोग्राम पर किलिक करने के बाद आपको डिल न्यू प्रोग्राम पर फिर इसके बाद नीचे एडिट पर यहां पर आपको यह सेटिंग करने होती है तो इसमें नहीं आपको दूसरे वाले उप्शन पर जाना है हम बेक ले ले लेते हैं तो आपको यहां पर ओटो इसके न दिखेगा तो आपको इस पर किलिक कर देना है किलिक करने के बाद आपको यहां पर दिख रहा होगा LNB Frequency यहाँ पर आपको 0-4-4-4 कर देना है यह कर देने के बाद दोस्तों आपको ओक्के कर देना है और यहाँ पर आपको जो चैनल की लिष्ट हैं वो अभी आपके सामने आ जाएगी तो देखे दोस्तों यहाँ पर प्रोग्रेस चल रही है आपके इदर रेडियो चैनल की लिष्ट आएगी इदर आपके टीवी चैनल की लिष्ट आएगी तो अभी आपके सामने यहाँ पर चैनल दिखने सुरू हो जाएगे यह 100 तक होती है तो 100 तक यह लाइन पूरी भरेगी तब जाके आपके चैनल पूरे शो होंगे तो देखे दोस्तों यहाँ पर अभी हमारा एक चैनल आ चुका है अभी जैसे ही यह 100 तक हो जाएगी तो हमारे पूरे चैनल आपको दिखने लग जाएगे और आपके फिरी डिश्क में भी पूरे चैनल चलेंगे अगर आप दोवरा इसे रिस्टार्ट करते हैं तो दोस्तों पहले की जो एक मार्च हो चुका है आप जानते हैं एक मार्च से जो हमारे टीवी चैनल थे वो बंद कर दिये हैं तो यहाँ हम वापस इसी तरह से ला सकते हैं अगर आपके भी tv के चैनल डिलीट हो गए हैं तो दोस्तो इसमें तो हमारे पूरी चैनल नहीं आये थे लेकिन हम दोबरा से इसे ओटो इसकेन करेंगे तो आटो स्केन करने के लिए हमें यहाँ पर वापस फिर से हमारे तीनी चैनल आएं जिस पर भी हमारे नो सिगनल पता रहा है तो ऐसे में क्या करें तो ऐसे में आपको फिर से वापस आटो स्केन पर जाना है चले मैं आटो स्केन पर किलिक करता हूँ इसके बाद आपको 150 और 50 लिख देना है तो यही हमारे चैनल की जो capacity है यही रहेगी और आपको यही लिखना है 150 और 50 यह रहने देना है क्योंकि सबी की जो TV चैनल है उसमें यही रहता है ज्यादतर तो आपको भी यही लिखना है पहले मैंने ऐसे ही बताया था कि आपके भी अगर ऐसा हो तो आप ऐसा मत कीजिए इस वज़े से आपके चैनल डिलीट हो चुके है तो आपको वापस फिर से 150 और 50 लिख देना है सौरी 150 और 50 ऐसा लिख देना है LNB frequency में इसके बाद आप जैसे ही आपके सामनी यहाँ पर यह पूरी 100 तक जो लाइन है यह भर जाएगी इसके बाद देखना आप दोस्तों आपके चैनल वापस दिखने लग जाएंगे और आपको मैं चिला के भी दिखाऊंगा कि हमारे जो चैनल है वो चल चुके है तो दोस्तों यह अभी आपके सामनी यहाँ पर कुछ भी काम के जो चैनल नहीं है वो पहले आ जाते हैं लेकिन आप टेंसर मत लीजिए इन्हें आप डिलीट कर सकते हैं और आप इन्हें डिलीट कर दीजिए क्योंकि इनसे हमें कुछ भी काम नहीं हमें तो हमारे सीरियल चाहिए और मुवीज देखने हैं उनकी ही चैनल रखने हैं हम तो और को डिलीट कर देंगे तो अभी आपके सामने यहां पर हंड्रेड हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि हमारे पूरी चैनल आना शुरू हो जाएंगे तो देखिए आप यह आज तक तेज आ गए इंडिया न्यूज न्यूज एटीन धंगल भोजपुरी सिनेमा यहां पर अभी इधर रेडियो चैनल की लिस्ट चल रही है यह देखिए दोस्तों एम टीवी सोनी मिक्स एम टीवी आज तक अभी पी न्यूज जी न्यूज न्यूज इस्टेटरस विहार डिडी इंडिया यहां तक कि हमारे किरकेट के भी चैनल आ चुके हैं दोस्तों औ यहां देखे दूस्तों हमारी पूरी हो चुकी है और अब आप जैसे ही एक एक नमबर का चैनल लगाएंगे तो वहां से आप स्टार्ट कीजिए कि आपके चैनल आये हैं या नहीं आप देख लीजिए अगर आये हैं तो बहुत अच्छी बात है नहीं हाए हैं दोस्तों त करके पेवाली छत्री जरूर लगाई है क्योंकि सरकार ने यह योजना बंद कर दी है अब फिर डिश्क में के अवल न्यूज के चैनल ही चलेंगी मैंने आपको यह वीडियो सिर्फ दिखाने के लिए बनाई थी ऐसी यूटूब पर वीडियो फरजी बहुत सी डली है तो इस टेकनोलोजी की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए धन्यवाद